Bengaluru का पानी खत्म हो चुका है। प्रॉब्लम इतना सीरियस है कि लोग Bengaluru छोड़कर जा रहे हैं।
ग्राउंड वाटर जो पहले 100 फीट में भी मिल जाता था, अब 1800 फीट खोदने पर भी नहीं मिलता।
Bengaluru की कहानी पूरे देश के लिए एक वार्निंग है कि अगर हमने इस क्राइसिस को टैकल नहीं किया तो देश का फ्यूचर खतरे में होगा।
ये वीडियो और ये टॉपिक काफ़ी सीरियस है। हाँ, आपको लग रहा होगा इसे स्किप कर दें। हमारे पास आज पानी है, लेकिन आज पानी होना ये गारंटी नहीं है कि हमारे लिए कल भी पानी अवेलेबल होगा। कल शायद आपको सिर्फ एक ही घंटा पानी मिले और वाटर कट्स का सामना करना पड़े। इसीलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए ताकि आप अपने आप को और भारत को भी एक वाटर क्राइसिस से बचा पाएं।
Chapter 1, how bad is the situation. Bengaluru Bharat की सिलिकॉन वैली, स्टार्टअप और IT hub है। 2024 में ऐसी न्यूज आने लगी कि Bengaluru is running out of water.
Problem यह है कि Bengaluru का वाटर सप्लाई काफी ब्रोकन है। Bengaluru के 70% वाटर नीड्स कावेरी नदी से आते हैं और बाकी के water needs ground water pump करके आते हैं। और प्रॉब्लम यह है कि ग्राउंड से पानी निकल तो रहा है, लेकिन ग्राउंड में पानी वापस नहीं जा रहा।
Bengaluru की ये इमेज काफी वायरल हो चुकी है। Bengaluru में अर्बनाइजेशन यानी कॉन्क्रिटाइजेशन, बिल्डिंग्स, रोड्स की संख्या 1000% बढ़ गई, लेकिन वाटर बॉडीज की संख्या ऑलमोस्ट 80% कम हो गई।
हमने लास्ट ईयर अर्बन फ्लडिंग पर एक वीडियो बनाया था। भारत के मेजर शहर हर साल मॉनसून में फ्लड होते हैं और ये एक मैन मेड डिजास्टर है।
On the other hand Bengaluru में जो वाटर क्राइसिस हो रहा है वो भी एक कंप्लीटली मैन मेड डिजास्टर है, क्योंकि शहर डेवलप करने के लिए Bengaluru मास्टर प्लान बनाया गया, नए बिल्डिंग्स बने, IT industry को बढ़ावा देने के लिए IT parks बने, लेकिन लैंड तो लिमिटेड है, तो ये सब हुआ कैसे? वाटर बॉडीज को रिक्लेम करके, पेड़ों को काट के। जब भी एक एरिया डेवलप होता है, पॉपुलेशन बढ़ता है, तो फिर वाटर नीड्स भी बढ़ती है, लेकिन इसके बारे में प्लानिंग नहीं होती, इसके बारे में कोई चर्चा नहीं होती। जब एक बिल्डिंग को कंस्ट्रक्शन की परमिशन मिलती है तो वहां के रेसिडेंट्स को पानी मिलेगा कहां से? बाय लॉ तो कहा गया है कि Bengaluru में रेन वाटर हार्वेस्टिंग मैंडेटरी है, लेकिन अगर ऑन ग्राउंड ये लॉ इंप्लीमेंट होता तो शायद आज Bengaluru में ये प्रॉब्लम ना होता।
और Bengaluru का 70% पानी कावेरी नदी से आता है, तो वो मॉनसून्स पर काफी डिपेंडेंट होता है। अगर मॉनसून्स अच्छे हुए तो रिवर में पानी होता है, लेकिन अगर मॉनसून्स डेफिशिएंट हुए या फिर ड्रॉट की संभावना है तो इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट Bengaluru और उसके निवासियों पर होगा। Bengaluru की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है कि एग्जिस्टिंग वाटर बॉडीज को एनक्रोच किया गया है। लेक्स में मिट्टी भर के उन्हें प्रॉपर्टी डेवलपमेंट के लिए यूज किया गया है। इन सब की वजह से ग्राउंड वाटर पर भी असर हुआ है और एक्सेस मॉनसून के समय फ्लडिंग भी होता है।
Chapter 2, India's water future. 2018 में नीति आयोग ने कॉम्पोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स निकाला, जिसमें उन्होंने भारत के वाटर रिसोर्सेस, उनकी अवेलेबिलिटी, वाटर स्कैरसिटी पर एक वाटर इंडेक्स बनाया। उस रिपोर्ट के पहले ही पेज में यह लिखा है कि 60 करोड़ लोग एक्सट्रीम वाटर स्ट्रेस्ड एरियाज में रहते हैं। हर साल 2 लाख लोगों की जानें जाती है क्योंकि उन्हें क्लीन और सेफ ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिलता। और इस वाटर शॉर्टेज की वजह से हमें कितना नुकसान होता है पता है?
6% of our GDP, and that is huge.
To put things in perspective, हम हर साल 2% ऑफ जीडीपी हेल्थ केयर पर खर्च करते हैं एंड 3.5% ऑफ जीडीपी एजुकेशन पर। और प्रॉब्लम ये है कि जैसे जैसे भारत और बढ़ेगा, हमारे वाटर नीड्स भी बढ़ेंगे। जैसे अपार्टमेंट्स बनेंगे, लोग ज़्यादा पानी कंज्यूम करेंगे और इस सब के लिए भारत के पास कोई कॉन्क्रीट प्लान नहीं है।
नीति आयोग के कॉम्पोजिट वाटर मैनेजमेंट रिपोर्ट में ये ग्राफ बनाया था। आप जरा ध्यान से देखेंगे तो जिन स्टेट से गंगा नदी गुजरती है उन स्टेट्स ने सबसे कम वाटर मैनेजमेंट और प्रिपरेशन की है। इस वाटर स्केर्सिटी का बहुत लेवल्स पर इंपैक्ट होता है। फॉर एग्जाम्पल, बिना पानी के हम खेती कैसे करेंगे? सेम क्रॉप्स हर साल कैसे उगाएंगे?
लोगों को क्लीन पानी के नाम पर दूषित पानी मिलता है, जिससे हेल्थ प्रॉब्लम्स होते हैं और ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ कम होती है। जो लोग वाटर टैंकर अफोर्ड कर सकते हैं उनकी बात अलग है, लेकिन जिनके पास पैसा नहीं होता, क्या उन्हें पानी मिलेगा? वो किस कंडीशन में मिलेगा? क्या ये ड्रिंकिंग वाटर होगा? Who knows? इन सारे मुद्दों पर विचार होना जरूरी है।
वाटर शॉर्टेज का फूड सिक्योरिटी से गहरा कनेक्शन है। अनफॉर्चुनेटली भारत राइस और शुगरकेन जैसे high water intensity crops produce करता है, उन्हें एक्सपोर्ट करता है। इनसे हम हमारी वाटर सिक्योरिटी को कॉम्प्रोमाइज करते हैं। ये सारे पॉइंट्स नीति आयोग के रिपोर्ट में तो है, यानी हमारी सरकार को पता है, बस इन पर एक्शन नहीं ली जाती। अगर कोई पॉलिसी बनती भी है तो फिर वो ऑन ग्राउंड नहीं उतरती।
लेकिन जब तक इन मुद्दों पर बात नहीं होगी तब तक हम हमारा पानी दुनिया भर में एक्सपोर्ट करते रहेंगे। भारत में एक्सेस शुगर प्रोड्यूस होता है, शुगर के हम बफर स्टॉक्स रखते हैं और उसे एक्सपोर्ट भी करते हैं। इसलिए नहीं क्योंकि ये प्रॉफिटेबल है, बट इसलिए क्योंकि ओवर प्रोडक्शन की वजह से प्राइसेस क्रैश हो सकते हैं। हम इतना एक्सेस शुगर केन प्रोड्यूस करते हैं कि उससे हम एथेनॉल प्रोड्यूस कर रहे हैं। भारत में 62% वाटर नीड्स ग्राउंड वाटर से आते हैं और वहां पर भी वाटर स्ट्रेस का इशू है।
भारत आज भी मेजरली थर्मल पावर से चलता है और thermal power plants heavy water consumers होते हैं। यानी इस वाटर शॉर्टेज की वजह से हमारे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन पर भी इंपैक्ट होगा। हम हमारे पोटेंशियल से भी कम पावर प्रोड्यूस कर पाएंगे। Chapter 3, solutions to the water crisis. Water crisis और Bengaluru का सिचुएशन भारत के लिए एक वार्निंग साइन है। अभी समय है, अभी सही कदम उठाओगे तो देश को बचा पाओगे।
वाटर शॉर्टेज और वाटर क्राइसिस को टैकल करने के कई तरीके हैं, at an individual level and at a policy level.
लेकिन इन स्टेप्स को इंप्लीमेंट करना भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि जैसे जैसे भारत इंडस्ट्रियलाइज हो रहा है, जैसे जैसे भारत अर्बनाइज हो रहा है, वैसे वैसे उसके वाटर नीड्स के बारे में भी सोचना होगा। The first step is stop pretending that water is unending. Bharat के पास अनलिमिटेड और इन्फिनिट पानी नहीं है। गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र जैसी नदियां ग्लेशियर फेड हैं। जैसे ग्लेशियर मेल्ट होंगे वैसे पानी के लेवल्स बढ़ेंगे, लेकिन फ्यूचर में ये लेवल्स कम होंगे जब ग्लेशियर्स ही नहीं होंगे।
भारत में दुनिया का 16% पॉपुलेशन है और 4% से भी कम पानी। इसका मतलब है कि हमें हर बूंद को कंजर्व करना होगा, चॉइस ही नहीं है।
एट एन इंडिविजुअल और सोसाइटी लेवल हम ये स्टेप्स ले सकते हैं।
एक बात याद रखिए, रीयूज, अगर आप पानी को मल्टीपल टाइम्स यूज कर पाए तो आपका वाटर डिमांड शार्पली कम हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे स्टूडियो में हम एसी का पानी कलेक्ट करते हैं और फिर उसे फ्लशिंग में यूज करते हैं, तो जो पानी वेस्ट में जाने वाला था वो अब फ्लशिंग में यूज होता है, तो हमारा ओवरऑल वाटर डिमांड कम होता है।
आप आपके किचन के पानी को रीयूज कर सकते हैं, उन्हें ही प्लांट्स में यूज कर सकते हैं। वॉशिंग मशीन का पानी फ्लश करते समय एक और बार यूज कर सकते हैं।
दूसरा सोल्यूशन ये है कि आप ऐसे वाटर कन्वर्टर्स का उपयोग करें जो आपके टैप्स में फिट होते हैं और आपके वाटर के फ्लो को कम करते हैं। ये वाटर को हाई स्ट्रीम जेट्स में कन्वर्ट करता है, जिससे वाटर कंजम्पशन तो कम होता है लेकिन क्लीनिंग में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। इसे आप हर टैप में लगा सकते हैं।
पर्सनल एग्जाम्पल बताता हूं, हमारे घर पे आरओ है और इस आरओ का पानी हम 3 बार यूज करते हैं। जब भी पानी फिल्टर होता है तो फिर बचा कुचा पानी हम एक बकेट में कलेक्ट करते हैं। उसी बकेट का जो पानी है वो हम क्लीनिंग के लिए यूज करते हैं। फिर वो जो ग्रे वाटर बन जाता है उसे हम फ्लशिंग के लिए यूज करते हैं। यानी जो पानी ड्रेन में जा सकता था उसी पानी से हमारा फ्लोर भी क्लीन हो गया और वही पानी फ्लशिंग में भी यूज हो गया। यानी इस एक छोटे से एक्शन से हमने एक ही झटके में 20 लीटर पानी बचाया। एट अ सोसाइटी लेवल हर सोसाइटी को रेन वाटर हार्वेस्टिंग की व्यवस्था करनी ही चाहिए और ये करने के लिए अभी सही समय है क्योंकि बारिश स्टार्ट होने के लिए 3 महीने बाकी हैं। ये rain water harvesting pits monsoon में बारिश को कैप्चर करेंगे और आपके बिल्डिंग के बोरवेल्स को रिचार्ज करेंगे। और इन रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स का एक और बड़ा बेनिफिट है कि वो फ्लडिंग रोकते हैं क्योंकि इनसे पानी डायरेक्टली ग्राउंड में चला जाता है। यानी रेन वाटर हार्वेस्टिंग का ड्रॉट्स में और फ्लड्स में दोनों सिचुएशंस में फायदा ही होता है।
न्यू हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में रेन वाटर हार्वेस्टिंग मैंडेटरी है ऐसा सुनने में तो आया है, but to be honest I am not really sure of the implementation. At a policy और गवर्नमेंट लेवल ये आवश्यक है कि हम ये छुपाने की कोशिश ना करें कि वाटर शॉर्टेज है। I mean, Cape Town का एग्जाम्पल लेते हैं। बीच में कई सारे आर्टिकल्स आए थे कि Cape Town will be the first city to run out of water in 2018।
मैंने एक रिपोर्ट पढ़ा कि केप टाउन ने अपने वाटर शॉर्टेज से कैसे डील किया। वहां पर पहला ही लाइन है कि गवर्नमेंट और म्यूनिसिपैलिटी ने ये डिनाई नहीं किया कि वाटर प्रॉब्लम है, उन्होंने एडमिट किया कि पानी की समस्या है और हमें साथ मिलकर इसे सॉल्व करने की जरूरत भी है। पॉलिसी लेवल पर अर्बन डेवलपमेंट, पॉलिटिकल पार्टीज और रियल एस्टेट माफिया के लिए एक बेस्ट तरीका होता है पैसे खाने का। वाटर बॉडीज और वेटलैंड्स यानी दलदल टाइप एरियाज को भर के उन्हें कम रेट में बेचा जाता है। वाटर टैंकर्स का धंधा बनाया जाता है, लेकिन वाटर टैंकर्स में से कितना पानी टपकता रहता है आपको तो पता ही होगा। अगर दूध या पेट्रोल होता तो क्या ऐसे ही फॉल्टी ट्रक्स में ट्रांसपोर्ट होता? जिस चीज की हमें वैल्यू है क्या हम उसे ऐसे ही बहने देंगे? The answer is no.
At the same time Bharat में कोई ग्रे वाटर रिसाइकलिंग पॉलिसी नहीं है। हर कोई अपने अपने स्टेप्स लेता है। ग्रे वाटर यानी टॉयलेट छोड़कर हर एक सोर्स से आया हुआ पानी और इसका रिसाइकलिंग यानी इस पानी को दोबारा यूज करना। इस ग्रे वाटर को रीयूज करना, उसे कलेक्ट करना, उसे ट्रीट करना और रिसाइकल करना, इस सब पर नेशनली पॉलिसीज बनने चाहिए। हर स्टेट के भी पॉलिसीज होने चाहिए, क्योंकि ये करने से पानी रीयूज होगा और डिमांड कम होगी।
इस वाटर रिस्क एटलस को देखिए, भारत ऑलमोस्ट हर इंडिकेटर में एक्सट्रीम हाई रिस्क कैटेगरी में आता है।
What I feel is, जब भी कोई स्मार्ट सिटी डेवलप हो रही है उसमें लेक्स होना आवश्यक है, उसमें वेटलैंड्स को कंजर्व करके उनसे पार्क्स बनाना ये इम्पॉर्टेंट है और मैनग्रोव कंजर्वेशन मैंडेटरी है।
अल्टीमेटली हमें ये याद रखना होगा कि वाटर एक गिफ्ट है, इसे हम फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते। climate change की वजह से भारत में अनसीजनल बारिश हो रही है और शॉर्ट पीरियड्स में इंटेंस रेनफॉल होता है। इसी की वजह से हिमाचल जैसे एरियाज में फ्लैश फ्लड्स होते हैं। हर साल हमारे कई सारे शहरों में फ्लड्स होते हैं, ये एक रियलिटी है। वाटर स्कैरसिटी भी एक रियलिटी है और जितनी जल्दी हम इस रियलिटी को एक्सेप्ट करेंगे उतनी ही जल्दी सॉल्यूशंस पर सोच पाएंगे। और यही इंपॉर्टेंट बात आप तक पहुंचाने से मुझे फर्क पड़ता है।